नमस्कार दोस्तों, NCERT सिक्स क्लास पे चल रहे हैं हम और उसमें हम आठ चैप्टर कर चुके हैं स्टार्टिंग के, ये आठ चैप्टर। आज हम नौवें चैप्टर पर बात करेंगे, खुशहाल गांव एवं समृद्ध शहर। यूँ कहिए एक बड़ा कंसेप्चुअल टॉपिक है ये और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस टॉपिक में, काफ़ी अच्छा टॉपिक है। उसके बाद ये तीन चैप्टर रहेंगे। तीनों चैप्टर पूरे होने के बाद में फिर हम ट्वेल्थ क्लास का, ट्वेल्थ क्लास में NCERT के अंदर तीन पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में एंशिएंट इंडिया है, सेकंड पार्ट में मिडाइवल है और जो थर्ड पार्ट है उसमें मॉडर्न इंडिया है। तो हम क्या करेंगे, चूँकि ये भी प्राचीन भारत है छठी क्लास, तो छठी क्लास पढ़ते ही बारहवीं क्लास का पहला भाग पूरा करेंगे। उसके बाद जब सातवीं पढ़ेंगे तब बारहवीं क्लास का दूसरा भाग पूरा करेंगे और फिर जैसे आठवीं क्लास पढ़ेंगे उस समय बारहवीं का तीसरा भाग क्लियर करेंगे। उसके साथ ही NCERT का हिस्ट्री का जो मामला है, इंडियन हिस्ट्री का, वो कंप्लीट हो जाएगा। नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ, इन तीनों में वर्ल्ड हिस्ट्री है। तो सामान्यतः जितने भी जनरल स्टडी के एग्ज़ाम है जहाँ पे ऑप्शनल हिस्ट्री नहीं है वहाँ पे वर्ल्ड हिस्ट्री पूछी नहीं जाती। तो पहले हम क्या करेंगे, छठी, सातवीं, आठवीं और बारहवीं का जो हिस्ट्री के चैप्टर है वो सारे क्लियर करेंगे। इससे अपना NCERT का हिस्ट्री का जो पोर्शन है, सेगमेंट है, ये अच्छा हो जाएगा। उसके बाद में आगे जो है उसका प्लान करेंगे वर्ल्ड हिस्ट्री का, ठीक है। तो छठी की पूरी होते हम बारहवीं क्लास की पहला भाग शुरू करेंगे, वो पूरा होने के बाद वापस सातवीं करेंगे, फिर बारहवीं का दूसरा भाग इस टाइप से करेंगे ताकि आपका हिस्ट्री का पोर्शन बढ़िया हो जाए। उसके बाद आगे इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी के बारे में सोचेंगे, ठीक है। वो आपके समर्थन के ऊपर है कि आप कितना सपोर्ट करते हो उस चीज़ को। तो निश्चित रूप से मैं हिस्ट्री के बाद में ज्योग्राफी, पॉलिटी भी ला सकता हूँ, बट पहले मैं हिस्ट्री करवाऊँगा। इसमें मुझे पता चल जाएगा कि बच्चों का क्या रिस्पॉन्स है। पहले मैं रेगुलर नहीं था तो रिस्पॉन्स की उम्मीद नहीं कर रहा था, अभी मैं कंटिन्यू क्लासेस दे दूंगा तो निश्चित रूप से रिस्पॉन्स की उम्मीद रहेगी, क्योंकि रिस्पॉन्स ही हमारे लिए एक प्रकार से प्रेरणा का काम करती है। तो आप उस चीज़ों का ध्यान रखना। तो स्टार्ट करते हैं अपन सबसे पहले नाइन्थ, नवा चैप्टर है, नाइन्थ चैप्टर, खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। देखिए टॉपिक स्टार्ट करूँ उससे पहले एक बात बड़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पे, गांव खुशहाल होगा तभी शहर जो है समृद्ध होंगे, क्योंकि शहरों को कच्चे माल की आपूर्ति, शहरों को दूध दही की आपूर्ति, शहरों को अनाज की आपूर्ति, शहरों को, शहरों की ज़रूरतें जो है वो गांव से पूरी होती है। तो जब तक गांव समृद्ध खुशहाल नहीं होंगे तब तक समृद्ध शहर की कल्पना भी नहीं की जा सकती। तो ऐसे ही कुछ चीज़ें इस चैप्टर में हमें पढ़ाई गई है NCERT के द्वारा कि किस तरह से गांव खुशहाल हुए और उनके ऊपर किस तरह से समृद्ध नगरों का विकास हुआ। तो इस चैप्टर के अंदर तीन नगरों की बात की गई है। इस चैप्टर में मथुरा नगर की बात की गई है। इसके साथ साथ इस चैप्टर में हमें बेरी गाजा, जिसे हम आजकल भड़ूच कहते हैं, उसके बारे में जानने को मिलेगा। और इस चैप्टर में हमें अरिकमेडु, पुडुचेरी, उसके बारे में भी जानने को मिलेगा। और तीन नगरों के साथ साथ में हम ये भी देखेंगे कि गांव किस तरह उस समय कौन रहता था गांव में, गांव का शासन संचालन कैसे होता था, गांव के अंदर क्या क्या गतिविधिज होती थी, एक्टिविटीज़ होती थी, ये सारी बातें इस चैप्टर में सीखने को मिलेगी। ठीक है, तो पूरे चैप्टर में टोटल दस हेडिंग है। ये जो हेडिंग्स है, चैप्टर की हेडिंग्स है, सीधी उठा के मैंने यहाँ पे रखी है। ठीक है, एक चीज़ और बता देता हूँ, जो NCERT में पढ़ा रहा हूँ ये सारे पॉइंट NCERT के, कंटेंट पूरा NCERT का, बस जहाँ कहीं मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा बताना होता है तो वहाँ मैं बता देता हूँ। बाकी आप यूँ समझिए जैसे इस पूरे चैप्टर में आपने तीन पेज भरे नोट्स के रूप में। नोट्स बहुत ज़रूरी है, आप बनाते रहना साथ साथ में। तो अगर मान लो आपने तीन पेज भरे तो आप ये मान के चलिए कि उसमें से दो पेज NCERT के हैं कंटेंट और एक पेज जो है वो मैंने मेरी तरफ से आपको बताया एक्स्ट्रा, ताकि आपका कॉम्पिटिशन एग्जाम में आपको फ़ायदा हो जाए। ठीक है, कुछ बच्चे कह रहे थे सर REET के लिए ये फ़ायदेमंद है कि नहीं, तो आप ही समझ लो कि मौर्य काल REET में है, गुप्त काल भी है, जैन बौद्ध भी है, महाजनपद भी है, सारे चैप्टर REET में हैं। तो आप इसको उसमें पढ़ोगे तो निश्चित रूप से फ़ायदा ही होगा। ये आर एस में भी फ़ायदा देगा, एस आई में देगा, जहाँ कहीं हिस्ट्री पूछी जाती है हर जगह NCERT के चैप्टर आपको निश्चित रूप से फ़ायदा देंगे। तो आपको आप मुझे यूँ लगता है कि आप हर दिन चार पाँच घंटे तो यूँ ही व्यर्थ करते ही हो यूट्यूब पे, तो आधे घंटे पौने घंटे का एक चैप्टर आता है, उसको देखने में आपका कोई समय ख़राब नहीं होगा। भले आप REET के स्टूडेंट हो, कहीं के भी स्टूडेंट हो। कुछ बच्चे ऐसे पूछते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कि सर हमने बोर्ड की किताबें पढ़ ली, क्या हमें ये अब आपकी वीडियोस देखने चाहिए कि नहीं देखने चाहिए? भले मत देखो, आपके ऊपर है, और देखो तो भी आपके ऊपर है। लेकिन मैं वहाँ पे इस बात को लेके सोचने लग जाता हूँ कि जो स्टूडेंट देर में पाँच पाँच घंटे फालतू की वीडियोस में व्यर्थ करता है, उसको ये तीस मिनट का वीडियो देखने में पूछना पड़ रहा है कि ये देखूँ कि नहीं देखूँ। आप पूरा दिन यूट्यूब पे रैंडम वीडियो देख देख के, पूरा दिन Telegram पे प्रश्नोत्तरी फालतू अटेंड कर करके, पूरा दिन व्हाट्सएप Facebook पे आप समय ख़राब करते हो। उस समय आप किसी को नहीं पूछते हो, लेकिन एक वीडियो देखने के लिए आपको मुझे पूछना पड़ रहा है कि सर इस वीडियो को हम देखें कि नहीं देखें। कितने मतलब आप, मुझे समझ में नहीं आता कि अच्छी चीज़ के लिए आपको पूछना पड़ रहा है और फालतू बकवास के लिए आप पूरा दिन रैंडम वीडियो देखते रहते हो। बड़ी अजीब बात है ये। खैर वो अपनी अपना वो पर्सपेक्टिव है, अपनी अपनी सोच है, तो आपको उचित लगे तो देख लेना। अगर आपको उचित नहीं लगता है कि भाई मेरे काम का नहीं है तो मत देखो, आपके ऊपर है। मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है बस इसलिए पढ़ा रहा हूँ। और जिस दिन लगेगा कि भाई रिस्पॉन्स अच्छा सा नहीं है और बच्चों को भी टाइम नहीं है तो हम चले जाएंगे। आ, हो सकता है कि वीडियो ना दे दूसरी कुछ और, तो ये सिस्टम है, चलता रहता है। लेकिन जब तक आपका सपोर्ट मिलेगा तब तक हम इसको करते रहेंगे। चलो समय ख़राब ना करते हुए सीधा मैं पहले पॉइंट पे आता हूँ कि लोहे के औजार और खेती किस प्रकार से कार्य किया जाता था। तो एक स्लाइड है यहाँ पे, देखो ये ऐसे कुछ औजार हमें मिले हैं यहाँ से, हंसिया, कुल्हाड़ी, सड़, ये सड़सी, गंडासी, इस टाइप से ऐसे बहुत सारे औजार, लोहे के औजार हमें विभिन्न भागों से, उत्तरी भारत से भी प्राप्त हुए, दक्षिणी भारत से भी प्राप्त हुए। तो ऐसे बहुत सारे औजार हमें प्राप्त हुए हैं। और इन औजारों का ये जो चित्र है, ये जो देख रहे हो आप, इन औजारों ने किस तरह से कृषि व्यवस्था को बढ़ावा दिया था, किस तरह से कृषि को बढ़ावा दिया था, उसके संबंध में हम वो अभी यहाँ पे देखेंगे एक नई स्लाइड के साथ में। ठीक है, सबसे पहली चीज़ देखो, एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहे की खोज हुई थी। कब हुई थी? एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहे की खोज हुई। हाँ, जब लोहे की खोज हुई तो ये खोज कहाँ से हुई, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ इस बात को NCERT की वीडियोस में। अंतरजी खेड़ा से खोज हुई। कहाँ से? अंतरजी खेड़ा से। और ये अंतरजी खेड़ा कहाँ पे है, तो आपको हो गए यूपी के अंदर। कहाँ पे है? यूपी के अंदर। हमने आगे महाजनपद काल पढ़ा, उस समय भी ये बात की थी। और अंतरजी खेड़ा से जब लोहे की खोज हुई तो भारतीय अर्थव्यवस्था में, उस समय की तत्कालिक अर्थव्यवस्था में, समाज में, शासन व्यवस्था में, मुद्रा व्यवस्था में बहुत सारे परिवर्तन हुए थे। और इन परिवर्तनों के कारण वैदिक काल और उत्तर ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल नामक दो विभाजन वैदिक काल के विंटरनेज के द्वारा किए गए थे। ये बात मैंने पहले बताई थी। तो एक हज़ार ईसा पूर्व में उत्तर प्रदेश के अंतरजी खेड़ा में लोहे की खोज हुई थी। इस खोज के बाद में क्या हुआ? इस खोज के बाद में विभिन्न प्रकार के कृषिगत उपकरण जितने भी थे, जो पीछे हमने देखे, ये सारे कृषिगत उपकरण, चाहे वो हल हो, चाहे वो आपके कुल्हाड़ी हो, ये जितने भी उपकरण थे कृषिगत, इन सारे उपकरणों का निर्माण किससे हुआ? लोहे से। अब देखो, कृषिगत उपकरण लोहे के बने, और जब कृषिगत उपकरण लोहे के बने तो उससे पहले क्या होता था? उससे पहले ये लकड़ी वगैरह के बनते थे और वो वो इतने मजबूत नहीं थे कि वृक्षों को काट सके या मजबूत जो ज़मीन है उनको जोत सके, ये संभव नहीं हो पाता था। लेकिन लोहे के उपकरण ने क्या किया था? लोहे के उपकरण ने पेड़ पौधों को काट के एक मैदान पूरे साफ कर दिए और उन मैदानों में जो खरी मिट्टी थी उनमें लोहे के हल के द्वारा उस मिट्टी मिट्टी को जोतना भी है वो आसान हो गया था। तो कृषिगत उपकरण के बाद में क्या हुआ? सिंपल सा मामला है कि कृषि का क्षेत्र बढ़ा, कृषि का क्या बढ़ा? क्षेत्र बढ़ा। और यूँ कहिए कृषि का क्षेत्र को आप ये कह सकते हो कृषिगत क्षेत्र बढ़ा। तो कृषिगत क्षेत्र जब बढ़ा तो निश्चित रूप से क्षेत्र बढ़ने से उत्पादन नहीं बढ़ेगा। कृषिगत क्षेत्र बढ़ने के बाद में निश्चित रूप से सिंचाई की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। इरिगेशन बहुत ज़रूरी है। क्षेत्र केवल बढ़ने से कुछ नहीं होता, बहुत सारी ज़मीन भी हो तो भी उत्पादन इतना अच्छा नहीं होगा जब तक उसके ऊपर सिंचाई का कार्य ना हो। तो मानसून के अलावा फिर सिंचाई के लिए क्या-क्या कार्य हुए? सिंचाई के लिए कई प्रकार के कुएँ बनाए गए, कई प्रकार के तालाब बनाए गए। इसके अलावा अस्थायी स्थायी ऐसे जलाशयों का निर्माण हुआ। ये सारे काम किए गए और निश्चित रूप से कुएँ, तालाब, जलाशय ये सारा बनाने के लिए धन की आवश्यकता होती है, श्रम की आवश्यकता होती है और सामान्यतः यह राजन्य वर्ग के द्वारा किया गया। तो राजन्य वर्ग था, उस राजन्य वर्ग के द्वारा यह खर्चे किए गए, ये व्यय किया गया। किस हेतु? सिंचाई हेतु ये व्यय किया गया। तो राजन्य वर्ग ने जब ये सिंचाई करी तो सिंचाई के बाद में इस बढ़े हुए क्षेत्र का किसानों ने उपयोग लिया और फिर क्या हुआ, अब सिंचाई के साधनों की कमी नहीं थी, कृषि के क्षेत्र की कमी नहीं थी, अच्छे खासे खेत बो दिए गए। उसके बाद में अब बारी आती वापस किसानों की, और किसानों ने खूब सारा परिश्रम किया। किसानों ने क्या किया, परिश्रम किया और इस परिश्रम के कारण क्या हुआ, कृषिगत उत्पादों में वृद्धि हुई। किसमें वृद्धि हुई? कृषिगत उत्पादों में वृद्धि हुई, ठीक है। और कृषिगत उत्पाद में जब वृद्धि होगी तो निश्चित रूप से इसका फायदा किसानों को तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ-साथ में इसका फायदा राज परिवारों को भी मिलेगा। क्यों? क्योंकि इनको भी उस टैक्स के रूप में, नजराने के रूप में, उपहार के रूप में आवक है वो होती रहेगी। तो कृषिगत उत्पादन बढ़ने से किसान भी, किसान समृद्ध हुआ और राजन्य परिवार यो राजन्य व्यवस्था भी एक प्रकार से कैसी हुई थी, समृद्ध हुई थी, ठीक है, समृद्ध हुई। अब देखिए क्या हुआ। तो कहने का मतलब ये था, जब किसान समृद्ध होगा तो निश्चित रूप से क्या समृद्ध हुए थे, गांव समृद्ध हुए। और जब राजन्य व्यवस्था समृद्ध हुई तो निश्चित रूप से गांव और शहर दोनों की एक प्रकार से समृद्धि सुनिश्चित हुई। तो लोहे की खोज ने किस प्रकार से ये सारा का सारा काम किया, तो इस पूरे मॉडल से बात तय हो गई कि गांव की समृद्धि ज़रूरी है, गांव की खुशहाली ज़रूरी है, किसकी समृद्धि के लिए, शहरों की समृद्धि के लिए। ये बात प्राचीन काल में भी लागू थी, आज भी उतनी ही लागू है और भविष्य में भी लागू रहेगी, ठीक है। आज अभी बीच में कोरोना पीरियड आया, तो कोरोना पीरियड में आपने देखा होगा कि भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट जो है वो माइनस में चली गई थी। तो भारत की जीडीपी की जो तीनों सेक्टर है, कृषि व्यवस्था, सर्विस सेक्टर और इंडस्ट्री सेक्टर, तो विनिर्माण क्षेत्र जिसे हम कहते हैं, तो अगर उसमें आप आंकड़े देखे हो आपने, तो उन आंकड़ों में एक मज़ेदार चीज़ जो निकल कर आई वो ये आई कि कृषि सेक्टर को छोड़ के कृषि सेक्टर एकमात्र ऐसा सेक्टर था जो पॉजिटिव था इस मंदी के बावजूद भी, इस महामारी के बावजूद भी। सर्विस सेक्टर और विनिर्माण सेक्टर दोनों के दोनों एक नकारात्मक रूप में चले गए थे। तो कृषि पॉजिटिव नहीं होती तो हालत अर्थव्यवस्था की अत्यंत खराब हो जाती, जिसको संभालना कई सालों तक मुश्किल हो जाता। तो कृषि व्यवस्था जो है ये एक प्रकार से यूँ कहिए कि शहरों की समृद्धि के लिए भी ज़रूरी है और गाँव की खुशहाली के लिए भी ज़रूरी है। तो हमारी जो पहली हेडिंग थी वो इसी बात को बयां कर रही थी। ये सारी पोर्शन, ये सारा पॉइंट परीक्षा में सवाल यहाँ बनता ना बने, बट एक एक बिंदु ये है कि आपको इसकी सामान्य समझ होनी बहुत ही ज़रूरी है, तभी चीज़ें ये समझ में आएगी। ठीक है, मैं वापस इस पॉइंट पे ले चलता हूँ आपको। तो ये लोहे के औजार और खेती, ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि किस तरह से लोहे के औजार बने। लोहे की खोज के बाद मैंने अभी आपको बताया, और उस तरह उस लोहे के औजारों से खेती में क्या-क्या परिवर्तन हुए ये भी मैंने बात बताई अभी आपको। और साथ-साथ में ये भी बताई कि कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए उठाए गए अन्य कदम कौन से थे। सिंचाई, तो सिंचाई के लिए विभिन्न प्रकार के कृत्रिम जलाशय, कुएँ वगैरह, तालाब वगैरह बनाए, राजन्य लोगों के द्वारा बनाए गए। उसके बाद में किसानों के परिश्रम से उत्पादन बढ़ा। ये दो पॉइंट हो गए। अब अपन बात करेंगे कि गांव में रहते कौन थे। ये तीसरी हेडिंग पर आते हैं कि गांव में कौन लोग रहते थे और इनके द्वारा किस प्रकार से सिस्टम चलता था। उसके बाद में चौथे पॉइंट पे आते हैं। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि गांव में कौन रहते थे। अब गांव में कौन रहते थे, तो सिंपल सी बात है कि गांव में किसान, पशुपालक, मजदूर वर्ग, इस टाइप से विभिन्न श्रेणियां रहती थी। लेकिन NCERT ने हमें कुछ इस प्रकार से बताया है कि अगर बात की जाए ये, ये नॉर्थ इंडिया, उत्तरी भारत, और ये साउथ इंडिया, दक्षिणी भारत। NCERT ने थोड़ा सा स्पष्टीकरण करके लिखा है कि हमें उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत दोनों में अलग-अलग किसानों की श्रेणियां गांव में निवास करने के प्रमाण प्राप्त होते हैं। तो अगर दक्षिणी भारत की बात करें तो इस समय तीन प्रकार की श्रेणियां हमें प्राप्त होती है। तीन प्रकार की श्रेणियां थी गांव के अंदर। ठीक है, तो सबसे पहली जो श्रेणी इन्होंने बताई है वो बताई है वेलाल, वेलाल श्रेणी। ठीक है, ये दक्षिणी भारत के नाम है तो थोड़े से इनके नामों में इधर उधर रहता है, ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं है। वेलाल का मतलब होता है भूस्वामी। क्या? भूस्वामी मतलब क्या हुआ, ये ज़मीन के मालिक होते थे और इनके पास में एक प्रकार से बड़ी मात्रा में, या यूँ कहिए कि बड़े क्षेत्रफल इनके पास ज़मीन होती थी। दूसरा था उणवार।
क्या था? उणवार था। और उणवार का मतलब क्या था? ये साधारण किसान होते थे जिनके पास में बस जीवन यापन हेतु ही ज़मीन है वो होती थी इनके पास में, बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं होती थी। किसकी तरह? वेलाल की तरह इनके पास में ज़मीनें नहीं थी। एक थे कडेसियार, ठीक है, क्या थे? कडेसियार। ये ऐसे लोग थे जिनके पास में भूमि थी नहीं, ये दास के रूप में, श्रमिक के रूप में वो काम करते थे, इन्हें अदिमाई भी कहते थे, ठीक है। ये कैसे थे? ये भूमिहीन थे, ठीक है, ठीक है, ये भूमिहीन थे, इनके पास में भूमि थी नहीं, जो वेलाल के या उणवार के अधीन रह के काम करते थे। ये तीन श्रेणियों का जिक्र NCERT में मिलता है दक्षिणी भारत के अंदर कि ये तीन टाइप के किसान गांव के अंदर रहते थे। कहाँ पे रहते थे? ये गांव के अंदर रहते थे। और जहाँ तक उत्तरी भारत की बात है तो इन्होंने कहा कि उत्तरी भारत में भी मोटे-मोटे तौर पर तीन प्रकार की श्रेणियां उत्तरी भारत में भी थी, जिसमें सबसे पहले इन्होंने बताया ग्राम भोजक। क्या बताया है? ग्राम भोजक। इन्होंने कहा था कि ये सबसे बड़े, यूं कहिए कि भूस्वामी थे वेलाल की तरह, और भूस्वामी होते थे, इनके पास में बड़ी संख्या में ज़मीनें होती थी, और ये पद भी अनुवांशिक होता था, ये गांव का प्रधान था एक प्रकार से, अनुवांशिक पद होते थे, और ये गांव का मुखिया भी होता था, और ये मुखिया का पद अनुवांशिक, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, तो भूस्वामी होते थे, आनुवांशिक पद देते थे, ये गांव का एक प्रकार से मुखिया होता था। इसके साथ साथ में ये क्या करते थे, इसके साथ साथ में ये लोग आपके विभिन्न प्रकार के न्याय के कार्य करना हो, चाहे आपके पुलिस सुरक्षा व्यवस्था हो, सब कार्य करना हो, ये सारे कार्य ये लोग करते थे, ग्राम भोजक करते थे। ये एक प्रकार से वेलाल की तरह क्या होते थे, भूस्वामी होते थे। इसके बाद में दूसरे होते थे स्वतंत्र किसान, गृहपति। क्या नाम दिया गया है? गृहपति। जो स्वतंत्र किसान थे वो बड़े भूस्वामी नहीं थे, बिल्कुल उणवार की तरह, ठीक है, जो अपना एक प्रकार से गुजारा चला लेते थे, जीवन यापन कर लेते थे, ठीक है, किसी और के ऊपर इनको निर्भर रहना नहीं पड़ता था। तीसरे होते थे आपके भूमिहीन, ठीक है, भूमिहीन होते थे, और साथ साथ में कुछ शिल्पकार भी होते थे जो विभिन्न प्रकार के शिल्प का काम करते थे। आ, कई शिल्पकार ऐसे होते थे जो भूमिहीन ही होते थे, इसलिए श्रेणी को हम साथ में लिख लेते हैं। ये भूमिहीन लोग क्या करते थे, या तो शिल्प का काम करते थे, या इस ग्राम भोजक के अधीन रहते हुए इनकी खेती किसानी का काम करते थे, या इनके दास के रूप में रहते थे। तो मतलब इस टाइप से ये काम करते थे। तो भूमिहीन इन लोगों के अधीन रहते थे, सेम इसी तरह जिसी तरह से कडेसियार का मामला आता है, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई कि गांव में कौन रहते थे, तो आप कहोगे कि गांव में उत्तरी भारत में अलग व्यवस्था थी और दक्षिणी भारत में इसकी व्यवस्था अलग थी।
ठीक है, ये सारे के सारे सिस्टम कहाँ का था? ये सारा सिस्टम था हमारे गाँव का। ये प्रश्न कैसे आता परीक्षा में? ये प्रश्न कई बार पूछ लेते हैं कि निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए, या पूछते हैं कि वेलाल क्या होते हैं, उणवार क्या होते हैं, कडेसियार क्या होते हैं। इस टाइप से एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न इसका बन सकता है, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखना। ये छह पद बड़े महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये गांव में कौन रहते थे। अब बात आती है अगला पॉइंट हमारे कि नगर क्या कहती है कहानियाँ, यात्रा विवरण, मूर्ति कलाएं और पुरातत्व। और उसके बाद में हम आगे देखेंगे सिक्के, और ये आगे इसमें फिर आगे और छोटे छोटे पॉइंट बचेंगे, ठीक है। चौथे बिंदु पे आते हैं कि नगर क्या कहती है कहानियाँ, यात्रा विवरण, मूर्ति कलाएं और पुरातत्व। ये चारों बिंदुओं में देखेंगे यहाँ पे नगर के बारे में, ठीक है। सबसे पहली चीज़ ये देखो, यहाँ पे स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ समझिए कि नगर की जानकारी हमारे को कहाँ से मिलती है। और गांव की बात थी तो गांव की जानकारी के भी हमारे पास पर्याप्त वो एक प्रकार से साधन नहीं है कि पर्याप्त स्रोत नहीं है कि हम गांव की जानकारी ले पाएँ। शहरों की, नगरों की जानकारी कैसे मिलती थी, इसके लिए हमारे पास काफ़ी कुछ मटेरियल है। देखिए क्या कहती है कहानियाँ, मतलब क्या हुआ कि इनकी जानकारी हमें साहित्य से भी प्राप्त होती है। अगर मैं एक एग्जाम्पल दूँ तो बौद्ध जातक कथाएं जो है, इन जातक कथाओं में हमें ढेर सारी एक प्रकार से नगरों की जानकारी मिलती है। इसके अलावा यात्रा विवरण, ये भी एक प्रकार से साहित्यिक स्रोत है। तो यात्रा विवरण कहो चाहे वो आपके जातक कथाएं, ये साहित्य से हमें इन नगरों की जानकारी मिलती है। और किससे जानकारी मिलती है? मूर्ति कला, पुरातत्व। मतलब इसका दूसरा मतलब ये हुआ, साहित्यिक स्रोतों के साथ साथ में हमें पुरातात्विक स्रोत जितने भी हैं, पुरातात्विक स्रोत, इनसे भी हमें विभिन्न प्रकार के नगरों की जानकारी प्राप्त होती है। हालांकि पुरातात्विक स्रोतों में भी यूँ कहिए कि जो घर थे वो घर तो सारे नष्ट हो गए, क्योंकि वो या तो लकड़ी के बने हुए थे, घास फूस के बने हुए थे, वो घर तो मिट्टी के बने हुए थे, वो घर तो नष्ट हो गए। लेकिन कुछ कलाएं हैं, जैसे वो चाहे वो आपके मूर्ति कला हो या फिर कुछ पत्थरों की बनी हुई वो मूर्तियाँ हो, चाहे धातु की बनी हुई मूर्तियाँ हो, या फिर कोई मंदिर सॉरी कोई ऐसी पूजा स्थल वगैरह कुछ बना हुआ हो, तो वो कुछ चीज़ें रह गई। कुछ आपके मृदभांड थे, चाहे वो आपके एन बी पी डब्ल्यू के मृदभांड थे, तो ये सारी कुछ चीज़ें ये रह गई, बाकी सारी चीज़ें नष्ट हो गई। तो इन सारी चीज़ों से हमें किसकी जानकारी मिलती है? नगरों की जानकारी मिलती है। तो ये चीज़ हमारे लिए परीक्षा में भी इम्पोर्टेंट है कि नगरों की जानकारियाँ कहाँ से मिलती है, या आ, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब हमें नगरों के बारे में आ, एक प्रकार से जानकारी देती है, ठीक है। अब बात ये आती है कि <clears throat> इस नगरों से संबंधित मैं आपको एक अच्छा सा चित्र बता देता हूँ, उसमें से हमें कुछ सीखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। ये वलय कूप है, यहाँ पे नगरों का ही पॉइंट आएगा। देखो वलय कूप क्या होते थे? वलय कूप होते थे आपके यूँ कहिए कि ये आप देख पा रहे होंगे मौर्य काल के अंदर ढेर सारे वलय कूप मिले हमें मौर्य काल के अंदर। ये प्रश्न पिछली बार फर्स्ट ग्रेड में भी पूछा गया था और सबसे मज़े की बात ये कि प्रश्न फर्स्ट ग्रेड में जो पूछा गया वो भी जनरल स्टडी के पेपर में पूछा गया, इतिहास विषय के पेपर में नहीं था। ये पेपर था जीएस जीके के पेपर में, पहले पेपर में, जो कि साइंस वालों के लिए भी था, वो आपके आर्ट्स वालों के लिए भी था, अगर वो कॉमर्स वाले थे तो उनके लिए भी था। तो कहने का मतलब ये था कि वलय कूप का सवाल छठी क्लास से पूछा गया और ये फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर में पूछा गया। टॉपिक है वहाँ पे गुप्त और मौर्य कला, तो मौर्य कला के अंदर वलय कूप भी आते हैं, तो ये वहाँ पे सवाल पूछा गया। और आपको बड़े, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ था कि उस समय की जो किताबें थी उस समय की किसी भी किताब में ये सवाल नहीं था। हालांकि बाद में किताबें छपी करी उसमें तो बाद में दे दिया गया, लेकिन जब पूछा गया उस समय ये सवाल बहुत सारी किताबों में नहीं था, बहुत ही कम चुनिंदा किताबों में था, जबकि छठी क्लास में पढ़ा था ये NCERT का। और ये छठी क्लास की किताब है, मेरे को जहाँ तक पता है बारह तेरह से ही चल रही है और ये प्रश्न 2018 में पूछा गया। तो देखिए आप कितना महत्वपूर्ण पॉइंट है छठी क्लास का और बारहवीं क्लास में फर्स्ट ग्रेड में जाके पूछा गया था, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ कि NCERT की किताबें काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। आप एक एक वीडियो अगर मैं वैसे भी अल्टरनेटिव डे दे, देता हूँ, जब भी फ्री टाइम होते है उसको देख लो, देख के उसको शॉर्ट में नोट्स कर लो, मुश्किल से एक कॉपी तैयार होगी और आपका छठी से बारहवीं तक का पूरा का पूरा हिस्ट्री तैयार हो जाएगा। अब आपको जीएस के लिए कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मौर्य काल में वलय कूप मुख्य रूप से प्रचलित है, उसके बाद के कालों में भी देखे गए, लेकिन पहली बार मौर्य काल में देखे गए। पहली चीज़ तो ये। दूसरी बात ये कि इस वलय कूप में होता क्या था, ये एक प्रकार से गुसल खाने, गुसल खाना का मतलब होता है कि गंदा, गंदे पदार्थ, आप जैसे गटर होते हैं, गटर होते हैं तो पहले, आजकल तो नाली सिस्टम आ गया, पहले क्या होता था, आज भी कई शहरों में जो शौचालय बने होते हैं, शौचालयों के लिए एक पीछे टांका बना हुआ होता है जहाँ पे सारा का सारा मल त्याग वहाँ पे किया जाता है, तो उन्हें अपन गुसल खाना कहते हैं। तो गुसल खाना एक प्रकार से यूँ कहिए कि जो गंदे पदार्थ मल त्याग होता था उनके लिए इनका वलय कूप का उपयोग किया जाता था। इसके साथ साथ नाली का कचरा होता था वो भी इनमें वलय कूप में डालने का काम किया जाता था, तो नाली का कचरे निस्तारण का काम भी इसमें होता था। तो आप यूँ कहिए कि वलय कूप एक प्रकार से कूड़ेदान के रूप में यूज होता था, ठीक है। तो लेकिन धरातल के अंदर होता था और ये सारा का सारा कचरा वगैरह इसके अंदर डाला जाता था। एक किताब ने तो <laughs> लिख लिया है कि वलय कूप का उपयोग जल संग्रहण के लिए होता था, ऐसा नहीं था। NCERT ने स्पष्ट किया है यहाँ पे। हालांकि मैं भी पहले यही सोचता था कि वलय कूप, कूप यानी कुआं तो निश्चित रूप से जल संग्रहण के लिए होगा, लेकिन जब NCERT को पढ़ा तब उसमें ये लिखा था कि वलय कूप का उपयोग क्या होता था। ठीक है, तो पहली चीज़ ये ध्यान रखना, ऐसे कई वलय कूप हमें विभिन्न नगरों से प्राप्त हुए हैं, तो इन वलय कूपों से भी हमें नगरों की जानकारी मिल जाती है। तो वलय कूप एक प्रकार का पुरातात्विक स्रोत हो जाता है। कौन सा स्रोत हो जाता है? पुरातात्विक स्रोत हो जाता है। मतलब यहाँ पे गंदगी निस्तारण के किस तरह से प्रयास किए जाते थे, इस टाइप से भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये जो वलय कूप आप देख रहे हो, ये एक दिल्ली के घर से प्राप्त हुआ है, दिल्ली में, दिल्ली से प्राप्त हुआ है। तो वहाँ से एक ये वलय कूप प्राप्त हुआ, जिसका फोटो NCERT ने यहाँ पे दिया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस पूरे चैप्टर के अंदर वलय कूप वाले में, सॉरी इस नगरों वाले में, इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं, इसमें इतना ही था। तो अब अपन आते हैं आगे के बिंदु के ऊपर। ठीक है, तो नगरों की जानकारी कहाँ से मिलती है और वलय कूप, इतना ध्यान रख लेना, इससे ज़्यादा इसमें देखने की आवश्यकता नहीं है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम ये पाँच छः सात आठ चार पीछे के जो बिंदु है इनको हम समझ लेंगे और उसके बाद ये चैप्टर हमारा पूरा हो जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट, मस्त रहिए, हंसते रहिए और निरंतर पढ़ते रहिए और साथ साथ में NCERT के नोट्स जो है वो बनाते रहिए।